DAV Nandraj public school के विद्यार्थियों, सुप्रभात। आज हम कक्षा नवम की हिंदी पाठ्य पुस्तक में दी गई रचना वाख पढ़ने जा रहे हैं, जिसकी रचना कश्मीरी भाषा की लोकप्रिय संत कवित्री ललद्यद ने की है। इनकी काव्य शैली वाख कही जाती है। जिस प्रकार हम हिंदी में कबीर के दोहे, मीरा के पद, तुलसी की चौपाइयाँ, रसखान के सवैये आदि पढ़ते हैं, उसी तरह ललद्यद की वाख प्रसिद्ध हैं। इनके ज़रिए उन्होंने जाति धर्म की संकीर्णताओं से ऊपर उठकर भक्ति के ऐसे रास्ते पर चलने पर ज़ोर दिया है, जिसका संबंध जीवन से है। उन्होंने धार्मिक आडंबरों का विरोध कर प्रेम को स्थापित किया। अपनी वाख में जनता की सरल भाषा का प्रयोग किया। यही कारण है कि वे आज भी कश्मीरी लोगों के अंदर जीवित हैं। उन्हें कश्मीरी भाषा का प्रमुख स्तंभ भी माना जाता है। इस पाठ में हम कवित्री द्वारा रचित चार वाक्य पढ़ेंगे, जिसे कश्मीरी भाषा से हिंदी में अनुदित किया गया है। पहले वाक्य में कवित्री ने ईश्वर प्राप्ति के लिए अपने प्रयासों की व्याख्या की है तो दूसरे में बाह्य आडंबरों का विरोध किया है। तीसरे में कवित्री आत्मालोचन पर जोर देती है। चौथे में उन्होंने भेदभाव का विरोध किया है और ईश्वर सभी जगह व्याप्त है, यह बतलाया है। रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भवसागर पार। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे। जी में उठती रह रहू, घर जाने की चाह है घेरे। कवित्री ने इन पंक्तियों में अपने इंतज़ार और प्रयास का वर्णन किया है। पता नहीं कब उनका मिलन परमात्मा से हो जाए। जिस तरह कच्चे घड़े से पानी टपक टपक कर कम होता जाता है, उसी तरह कवित्री का जीवन भी कम होता जा रहा है। इसी कारण वे बहुत ही व्याकुल हैं। कब ईश्वर उनकी पुकार सुनेंगे और इस संसार रूपी सागर से उनका बेड़ा पार लगाएँगे। उन्होंने इन पंक्तियों में परमात्मा के निकट जाने वाले प्रयासों को कच्चे धागे से खींची जाने वाली नाव के रूप में बताया है। उन्होंने कच्चे धागे शब्द का प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि मनुष्य कुछ समय के लिए ही इस धरती पर रहता है। उसके बाद उसे अपना शरीर त्यागना पड़ता है।
कवित्री कहती है कि धीरे धीरे समय निकलता जा रहा है, परंतु प्रभु मिलन के लिए किए गए सारे प्रयास व्यर्थ होते जा रहे हैं। अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि समय खत्म होने वाला है, अर्थात मृत्यु समीप है और अब शायद वो प्रभु से मिल नहीं पाएंगी, इसलिए उनका हृदय तड़प रहा है। वो प्रभु से मिलकर उनके घर जाना चाहती हैं, अर्थात उनकी भक्ति में लीन हो जाना चाहती हैं। खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा समभावी, खुलेगी सांकल बंद द्वार की। इन पंक्तियों में कवित्री ने समानता का भाव दर्शाया है। वो कहती हैं कि अगर हम सांसारिक भोग विलासिता में डूबे रहेंगे तो कभी भी हमें मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी, अर्थात ईश्वर की प्राप्ति नहीं होगी। इसके विपरीत अगर हम सांसारिक मोह माया को छोड़कर त्याग और तपस्या में लग जाएंगे तो इससे भी हमें कुछ लाभ नहीं होगा। भोग विलासिता का पूरी तरह से त्याग करने पर हम में अहंकार आ जाएगा, जिसकी वजह से हमें ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी। इस वजह से कवित्री के अनुसार दोनों ही रास्ते गलत हैं। उनके अनुसार सांसारिक भोग विलासिता में डूबे रहने से सच्चे ज्ञान से दूर रहते हैं। इसके विपरीत जब हम त्याग तपस्या में लीन हो जाते हैं तब हमारे अंदर अहंकार रूपी अज्ञान आ जाता है, जिसके द्वारा हम सच्चे ज्ञान की प्राप्ति नहीं कर पाते हैं। इसलिए कवित्री ने हमें बीच का मार्ग अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया है, जिससे हमारे अंदर भोग विलासिता और ना ही हमारे अंदर अहंकार पनप पाएगा। तभी हमारे अंदर समानता की भावना रह पाएगी। इसके बाद ही हम प्रभु की भक्ति में सच्चे मन से लीन हो सकते हैं। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुसुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह। जेब टटोली कौड़ी न पाई, मांझी को दूं क्या उतराई। अपनी इन पंक्तियों में कवित्री ने मनुष्य द्वारा ईश्वर की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों पर कड़ा प्रहार किया है। कवित्री ये कहना चाहती है कि अपने जीवन की शुरुआत में तो उन्होंने ईश्वर की प्राप्ति के लिए अच्छा प्रयास किया, लेकिन उसके बाद उन्हें यह नहीं समझ आया कि कौन सा मार्ग सही है और कौन सा मार्ग गलत है, इसलिए वो रास्ता भटक गई, अर्थात संसार के आडंबरों में फंस गई। यहाँ रास्ता भटकने से मतलब है समाज में प्रभु भक्ति के लिए अपनाए जाने वाले तरीके, जैसे कुंडली फेरना, पूजा करना, जागरण करना, जप करना इत्यादि। परंतु ये सब करने के बाद भी उनका परमात्मा से मिलन नहीं हुआ, इसलिए वो दुखी हो गई। उनका कहना है कि मैंने जीवन भर इतना सब कुछ करके भी ईश्वर को प्राप्त करने में असफल हो गई और वे खाली हाथ ही रह गई। उन्हें तो अब यह डर लग रहा है कि जब वे भवसागर रूपी समाज को ईश्वर द्वारा पार कराने पर उन्हें क्या उतराई देंगी, क्योंकि आज उनके पास कुछ भी नहीं है जो उन्होंने परमात्मा को प्राप्त करने के लिए किया हो। थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान। अपनी इन पंक्तियों में कवित्री हमें भेदभाव, हिंदू मुस्लिम इत्यादि समाज में व्याप्त बुराइयों का बहिष्कार करने का संदेश दे रही हैं। उनके अनुसार ईश्वर हर जगह बसा हुआ है, चाहे वो जल हो, आकाश या धरती, यहाँ तक कि हर प्राणियों तक में ईश्वर का निवास है। वह किसी व्यक्ति को ऊंच नीच भेदभाव की दृष्टि से नहीं देखता, बल्कि वह हिंदू मुसलमान को एक ही नज़र से देखता है। उनके अनुसार ईश्वर की प्राप्ति के लिए सबसे पहले हमें आत्मज्ञान प्राप्त करना जरूरी है, क्योंकि इससे ही हम ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। ईश्वर स्वयं हमारे अंदर आत्मा रूप में बसे हुए हैं, इसलिए कवयित्री ज्ञानी पुरुषों से यह कह रही है कि अगर तुम ज्ञानी हो तो स्वयं को पहचानो, क्योंकि आत्मज्ञान ही एकमात्र उपाय है जिससे हम परमात्मा को समझ सकते हैं और उन्हें पहचान सकते हैं। धन्यवाद।